Hi friends, welcome to namikakitchen। आज मैं फिर आप लोग के साथ एक बहुत ही हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ, बल्कि एक नहीं दो दो रेसिपीज़ है और सेम बैटर से मैंने ये दो रेसिपी बनाए हैं। बहुत ही हेल्दी है, ब्रेकफास्ट में खा लीजिए, लंच या डिनर में ले सकते हैं इसको, साथ साथ आप बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी ये दे सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने ओट्स ले लिया दो कप और उसको मैंने ग्राइंडर जार में अच्छे से पाउडर बना लिया और सेम मेजरिंग कप में मैंने आधा कप बेसन और आधा कप मैंने सूजी ले लिया। इसको भी मैंने मिक्सर ग्राइंडर जार में एक बार चला लिया और उसी मिक्सचर में मैंने इसको मिक्स कर लिया। तो तीनों चीज़ों का अच्छे से हम हाथ की सहायता से मिक्स कर लेंगे। और अभी मुझे लगा कि थोड़ा ज़्यादा हो रहा है तो आप अपने घर के जो सदस्य हैं, मेंबर्स हैं, उसी अकॉर्डिंगली मिक्सचर को बनाइएगा। तो मैंने थोड़ा सा हटा लिया, मतलब एक कप करीब हटाकर मैंने बॉटल में रख लिया कि बाद में ये काम आ जाएगा। अब मैं इसमें मिलाऊंगी दही और ये दही मैं घर में ही जमाती हूँ। एक कप दही हमको इसमें डालना है। दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए और इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। देखिए, ओट्स का मात्रा थोड़ा कम हो या सूजी का थोड़ा ज़्यादा हो, बेसन का थोड़ा कम हो, ऐसा कोई भी इसमें इशू नहीं है। बस बेसिक चीज़ जो है ना, ओट्स थोड़ा ज़्यादा रखिएगा और बेसन और सूजी को थोड़ा कम रखिएगा। अगर थोड़ा ज़्यादा ऊपर नीचे हो भी गया तो कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको बहुत ज़्यादा रनी, मतलब बहुत ज़्यादा इसको एकदम पानी पानी नहीं करना है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है। अब ढककर मैं थोड़ा देर के लिए रख दूँगी, दस पंद्रह मिनट या मैक्सिमम आधा घंटे के लिए रख देंगे और जब तक हम अपने वेजीज तैयार करेंगे। ये देखिए, मेरे फ्रिज में था गाजर, कैप्सिकम, तो आपके फ्रिज में जो भी सब्जियां हैं ना वो इसमें आप डाल सकते हैं। तो पत्ता गोभी था वो भी मैं दिखा रही हूँ आपको। तो सबको मैं अच्छे से पहले छील के काट के धो लूँगी। ये देखिए, मैंने पत्ता गोभी का एक एक पत्ता निकाल कर धोया है, कहीं उसके अंदर कीड़े ना हो। और कैप्सिकम को भी काट के फिर धोकर, गाजर को भी मैंने काट के धो लिया है। फिर मैंने इसको क्या किया है, चॉपर है, ये इलेक्ट्रिक चॉपर है, इसमें मैं चॉप कर लूँगी। तो सोचा प्याज भी एक साथ ही चॉप कर लेती हूँ, तो दो प्याज भी मैंने इसमें डाल दिया और डालने के बाद इसको अच्छे से बारीक मैंने चॉप कर लिया। तो ये देखिए, अभी पंद्रह बीस मिनट हो चुका था और ये कितना गाढ़ा हो गया है। तो मतलब इसमें हमको और भी पानी ऐड करना है। तो अगर हम चीला बनाएंगे ना तो थोड़ा सा इसको हम आ, हल्का गीला रखेंगे बैटर को, और अप्पे बनाएंगे ना तो बहुत ज़्यादा हमको गीला नहीं रखना है बैटर को, नहीं तो अप्पे नहीं बनेंगे। तो लेकिन मैं इसी बैटर से आपको चीला और अप्पे दोनों ही बनाकर दिखाऊंगी। तो चलिए अब इसमें हम डालते हैं नमक स्वाद अनुसार। ये है ब्लैक पेपर पाउडर, ये है हल्दी, ये थोड़ा ज़ीरा पाउडर था और ये है कड़ी पत्ता का पाउडर जो मैं अक्सर बनाकर रख देती हूँ। और ये थोड़ा डाल दिया मैंने तिल, थोड़ा सा गार्लिक पाउडर डाल दिया मैंने क्योंकि मेरे पास था और इसको मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ कहीं एक्सपायर ना हो जाए। और ये है अनियन पाउडर। तो इस ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास है तो डालिएगा, नहीं तो ये मेरे को ख़त्म करना है इसलिए मैं इसमें डाल रही हूँ। और कड़ी पत्ता मेरे पास फ्रेश अभी नहीं था तो इसलिए मैं पाउडर ही डाल रही हूँ इसमें। तो पाउडर मैं अक्सर बनाकर रख देती हूँ। तो थोड़ा सा और मैंने इसमें पानी डाल दिया और इसको थोड़ा मैंने कंसिस्टेंसी को थोड़ा सा और पतला कर दिया। ये देखिए, सब्ज़ियाँ बिल्कुल आप अपने चॉइस के हिसाब से डाल सकते हैं, जो जो सब्ज़ी आपके पास है वो आप ज़रूर डालिए। जैसे कि मटर है, आप बॉयल कॉर्न भी डाल सकते हैं और जो जो सब्ज़ी आपके पास नहीं है बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। बेसिक टमाटर प्याज से भी इसको आप बना सकते हैं। बहुत ही हेल्दी होता है, बच्चों को टिफ़िन में आप इसको आराम से दे सकते हैं, बहुत जल्दी बन भी जाता है। और अगर घर में आप नाश्ते में खा रहे हैं तो आलू बिल्कुल स्किप कर सकते हैं और घर में कोई डायबिटिक है तो उन, उनको भी आलू आप बिल्कुल मत दीजिएगा। लेकिन अगर बच्चों के टिफ़िन में दे रहे हैं तो एक बॉयल आलू और एक चीज़ का क्यूब ज़रूर दे दीजिएगा इसमें, एक या दो भी डाल सकते हैं आप। इससे एक तो टेस्ट अच्छा लगेगा और दूसरा है ना, ये देर तक जब ठंडा भी हो जाए ना, एकदम ये मॉइस्ट रहेगा और बहुत ही टेस्टी भी हो जाता है ये। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप है। तो मैंने एक ही क्यूब डाला है, आप चाहे तो दो भी डाल सकते हैं इसमें। तो चलिए अभी हम चीला बनाते हैं। तो चीला के लिए एक मैंने नॉन स्टिक तवा ले लिया था, उसको अच्छे से गर्म कर लिया और क्योंकि इसमें बहुत सारा वेजीज मैंने आप डाला है तो इसलिए ये ज़्यादा पतला नहीं होगा जैसे हम डोसा बनाते हैं। तो ये थोड़ा मोटा ही रहेगा और जितना हो सके करची से आप फैलाकर इसको पतला कर सकते हैं और उसके बाद थोड़ा सा घी या बटर ऊपर से डालकर इसको हमको ढककर छोड़ देंगे लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए। और दो तीन मिनट के बाद फिर हम इसको ढक्कन को खोलकर इसको पलट देंगे। चीला को आप बिल्कुल भी तेज़ आंच में मत पकाइएगा, नहीं तो ये जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो इनको हमको अच्छे से दबा दबा कर धीरे धीरे पकाना है और एकदम फ्लेम को भी लो टू मीडियम ही रखना है। तो आपको पता चल जाएगा, देखिए दोनों तरफ से इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है, तो हमारा चीला बनकर बिल्कुल रेडी हो गया था। अगर आपको देर हो रहा है तो आप दो या तीन गैस पे, अगर आपका बर्नर तीन है तो तीन में ही दो तवा या तीन तवा बिठा दीजिए और तीनों में एक एक बना लीजिएगा। तो ये देखिए दूसरा भी मैंने बना लिया था और इनको अभी मैं गर्मा गर्म सर्व करूँगी सॉस के साथ। आप अपनी मनपसंद चटनी के साथ, दही के साथ भी सर्व कर सकते हैं इसको। तो ये हमारा चीला बनकर बिल्कुल रेडी था। तो बहुत ही हेल्दी होता है और बहुत ही ये टेस्टी भी होता है। आप भी इसको अपने घर में ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए अब मैं दिखाती हूँ सेम बैटर से अप्पे कैसे बनाना है। तो ये है अप्पे मेकर, इसको आप ऑनलाइन से आराम से ख़रीद सकते हैं, बहुत कम में ही मिल जाता है ये। ये लोहे का भी आता है, नॉन स्टिक का भी आता है, तो जैसा आपको पसंद है वैसा आप ले सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने थोड़ा सा घी डाल दिया, आप चाहे तो ऑयल भी डाल सकते हैं। और एक एक कड़ची भर के मैंने इसमें डाल दिया था और चार पाँच मिनट तक के लिए लो टू मीडियम फ्लेम में इनको ढक कर रख दीजिएगा। और फिर हम ढक्कन खोलेंगे, बस ये आराम से फ्लिप हो जाएगा। ये देखिए चम्मच की सहायता से सबको आप पलट दीजिए। पलटने के बाद दूसरे तरफ से भी इनको पकने के लिए छोड़ दीजिए। इनमें भी सेम चीज़ होगा कि इसको आपको कम फ्लेम पे ही पकाना है, ज़्यादा फ्लेम में पकाएंगे तो ये भी जल जाएगा। लेकिन इसमें एक बेनिफिट ये है कि एक ही बार में काफ़ी नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो जाता है और बच्चों को इसको उठाकर खाने में भी थोड़ा इजी होता है, तो ये बच्चे टिफ़िन में ले जाना भी पसंद करते हैं।
तो ये देखिए अलट अलट पलट करके कम से कम आठ से दस मिनट में ये अच्छे से पक गए थे। तो ये देखिए एक ही बैटर से दो हेल्दी नाश्ता बनकर बिल्कुल रेडी था। तो आशा करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल में नए हैं तो subscribe भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद मेरे इस वीडियो को देखने के लिए।